हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है जुलाई की उनतीस तारीख, शाम का समय है। वीडियो की शुरुआत खूबसूरत रेड जरबेरा से। छः प्लांट है मेरे पास जरबेरा के, कल ही मैंने इन पर काम किया है। इनके सारे पत्तों को रिमूव किया है, कुछ पत्तों को ही मैंने बचा के रखा हुआ है। और यहाँ आप देख रहे हैं वो अडेनियम की सीडलिंग है। ये लगभग तीन महीने का प्लांट हो गया है। ये देखिए, ये सारे वाइट अडेनियम हैं। और एक अपडेट और देख लीजिए, मैंने लगभग डेढ़ महीने पहले ग्राफ्टिंग की थी। एक प्लांट मेरा ख़राब हो गया था ग्राफ्टेड वाला, तो उसके ब्रांच को मैंने देसी अडेनियम में ग्राफ्टिंग कर दी थी, फ्लैट ग्राफ्टिंग। मुझे उम्मीद नहीं था कि ये सक्सेस हो जाएंगे। बहुत सारे ग्राफ्ट किए थे मैंने। ये देखिए, यहाँ पर भी तीन ब्रांचेस निकल रहे हैं, तीन सूट्स निकल रहे हैं। और ये देखिए, यहाँ पर भी फुटाव नज़र आ रहा है। और ये वाला फेल हो गया, यहाँ पर भी मैंने किया था, ब्लैक हो गए थे और उसको मैंने कट करके फंगीसाइड लगा दिया है। और एक ये वाला फेल हुआ है, तो दो ग्राफ्टिंग मेरी फेल हुई है। और देखिए, दोनों सेम रूट स्टॉक थे। इसमें मैंने फ्लैट ग्राफ्टिंग की थी जो सक्सेस हो गई है, और इसमें मैंने वी ग्राफ्टिंग की थी जो सक्सेस नहीं हुआ। और यहाँ पर देखिए, ये वाला भी एक फुटाव नज़र आ रहा है। तो फर्स्ट टाइम मैंने फ्लैट ग्राफ्टिंग किया है। आई होप कि अच्छे से चल जाए। और ये देखिए, ये ये भी सीड है जो तीन महीने मैंने लगाए थे और बारिश में पड़े रहने के कारण इनके सारे पत्ते येलो होके झड़ गए हैं। और ये येलो हिबिस्कस खिला हुआ है। और ये तितली रानी टोरेनिया के फ्लावर पर बैठ रही है। आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट दिखाने वाली हूँ, जिसको मैंने कटिंग से तैयार किया है। मेरी फ्रेंड के यहाँ ये प्लांट था, उन्होंने मुझे कटिंग दिया था और मैंने इसे सर्च किया तो इसका नाम मुझे पता चला है, ये रेड फ्लेम आईवी है, अल्टरनेंथ्रा फैमिली से है। हैंगिंग बास्केट में बहुत खूबसूरत लुक आता है। और इसके पत्ते देखिए सिल्वर कलर के हो जाते हैं और नीचे मैरून पत्ते होते हैं। नीचे का जो कलर होता है इसका मैरून कलर का होता है। और बहुत खूबसूरत नज़र आ रहा था ये प्लांट। ये देखिए, बिल्कुल सिल्वर कलर के पत्ते निकलते हैं शुरू में जब निकलते हैं तो उसके बाद ये वाइन कलर के हो जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। लगभग एक महीना पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी और छोटे से पॉट में पहले कटिंग लगाई थी। उसके बाद ये चार पाँच दिन हुए हैं मुझे इसे बड़े पॉट में शिफ्ट किए हुए। और दो कटिंग है यहाँ, दो प्लांट। यदि ये अच्छे से बड़े होते हैं तो इनको एक को मैं निकाल के हैंगिंग बास्केट में लगा दूँगी। अभी ये बहुत खूबसूरत लग रहा है और ये देखिए, ये लगभग छः इंच का ही पॉट है, छः सात इंच का। वेल ड्रेन मिट्टी में मैंने लगाया हुआ है इसे। और पहली बार मेरे गार्डन में ये प्लांट है तो इसका ज़्यादा अनुभव नहीं है मुझे। जैसे जैसे ये बड़ा होगा तो मैं इसके बारे में पता चलेगा मुझे। तो आप लोग भी लगा सकते हैं कहीं से भी यदि इसकी कटिंग मिल जाती है तो। और ये परमानेंट प्लांट होता है, काफ़ी खूबसूरत। और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो अडेनियम के सीड्स हैं। ये पिंक अडेनियम है, देसी वाला। मिट्टी में मैंने डाला हुआ था, उतने अच्छे से ग्रोथ तो नहीं हो रही है इसकी। ये देखिए, तो सैंड में या फिर कोकोपीट में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, मिट्टी में उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता। तो आज की वीडियो में यही दिखाना था।